खबर अब भोपाल से मिल रही है, जहाँ कोरोना के मामले तेजी से बढ़ते जा रहे हैं, जिसको लेकर सरकार काफी चिंतित है। सीएम शिवराज सिंह चौहान आज कोरोना की समीक्षा बैठक करने वाले हैं। थोड़ी ही देर में प्रदेश में कोरोना की स्थितियों की समीक्षा करेंगे। जिलों के कलेक्टर से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए समीक्षा करेंगे। जिन जिलों में संक्रमण तेजी से फैला है उनकी रिपोर्ट पर चर्चा होगी। बैठक में क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप की सिफारिश भी रखी जाएगी। मध्य प्रदेश में बीते चौबीस घंटे में सत्रह सौ नए केस मिले हैं। इंदौर सबसे ज्यादा प्रभावित है, 546 एक्टिव केस। भोपाल में दो सौ सत्तानवे नए कोरोना पॉजिटिव मरीज मिले हैं। तो कोरोना से अब सरकार भी काफी चिंतित है। इस खबर पर अधिक अपडेट्स के लिए हमारे संवाददाता वासु चौरे जुड़ चुके हैं लाइव। वासु, बहुत ज्यादा असावधानियां पॉलिटिकल गतिविधियों में बढ़ती गई। चुन, अगर हम चुनावों को दूर रखें, इसके बाद त्योहारी सीजन आया जिसमें लोगों ने काफी असावधानियां बरती, तो जितनी जिम्मेदार हम यहाँ पे ये कहेंगे कि सरकार तो खैर अपनी तरफ से प्रयासरत है और बार-बार अभियान भी चलाए जा रहे हैं कि मास्क लगाइए, लेकिन असावधानियां लोगों की तरफ से निकलकर सामने आई, जिसके चलते अब ये परेशानी का सबब बनता जा रहा है और मध्य प्रदेश में कोरोना के आंकड़े तेजी से बढ़े हैं। क्या अब एहतियातन कदम उठाए जा रहे हैं और भोपाल की बात करें तो किस प्रकार की व्यवस्थाएं प्रशासनिक लेवल पे दिखाई दे रही है?
बिल्कुल करिश्मा, आपने ठीक कहा। बीते दिनों लगातार भोपाल समेत पूरे प्रदेश में कोरोना के जो मामले हैं उन्हों उनमें एक तेजी से वृद्धि देखी गई है। भोपाल में बीते दो दिनों की बात करें तो कल तीन सौ नए मामले सामने आए। इससे पहले हमने देखा था कि 400 से ज़्यादा कोरोना पॉजिटिव जो है केसेस है वो एक दिन में सामने आए। बहरहाल ऐसी ही स्थिति इंदौर में, ग्वालियर में, जबलपुर, रतलाम जो तमाम मध्य प्रदेश के बड़े शहर हैं वहां पर भी देखने को मिल रही है। और गांव कस्बों की तरफ जाए तो वहां पे भी जनसंख्या के हिसाब से जो मामले हैं उनमें बढ़ोतरी कहीं ना कहीं सामने आ रही है, जो हालात चिंताजनक बने हुए हैं इस ओर इशारा कर रहा है। इसलिए मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान आज एक बड़ी बैठक कर रहे हैं। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए ये बैठक होगी जिसमें तमाम जो प्रभावित जिले हैं वहां के कलेक्टर्स शामिल होंगे, क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप के जो सदस्य हैं वो शामिल होंगे। और अब तक जो अधिकारी जमीनी स्तर पर कोविड की स्थिति को कंट्रोल करने के लिए काम कर रहे थे उन्होंने जो फीडबैक दिया है कि क्या कुछ और बेहतर किया जा सकता है, क्या सुधार किए जा सकते हैं, कहां पर लापरवाही बरती जा रही है, किस तरीके की सख्ती हो, इन तमाम चीज़ों को भी सीएम तक रिपोर्ट पहुंचाई गई है, जिसकी आज वो चर्चा कलेक्टर्स और अधिकारियों के साथ करेंगे। जिसके बाद एक बार फिर से अब हम देखेंगे कि प्रदेश में कोरोना गाइडलाइंस का पालन कराने के लिए सख्ती देखी जाएगी।
ठीक है,
तो भोपाल में भी इसके लिए बड़े पैमाने पर करिश्मा तैयारी हुई है और पुलिस विशेष चेकिंग अभियान चला रही है। जो लोग कोरोना गाइडलाइंस का पालन नहीं कर रहे हैं उनके खिलाफ कार्रवाई करने की तैयारी कर ली गई है।
ठीक है वासु, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो भोपाल में स्थितियों को लेकर सरकार काफी ज्यादा चिंतित है और उसको लेकर एक समीक्षा बैठक भी आज बुलाई गई है, जिसमें तमाम गाइडलाइंस का पालन हो उसको लेकर विचार विमर्श किया जाएगा कि आगे किस प्रकार की स्थितियां नियंत्रण में आए, इस पर ध्यान दिया जाएगा।